नमस्कार दोस्तों जैहिंद नमस्कार दोस्तों वर्दी वालू के जीवन का भी अजब पसाना है तीर भी चलाना है और परिंदू को भी बचाना है राजस्तान पुलीस फॉंडेशन कोर्स आसु सर का श्पेशली आपको अगर अपने बात करें सिर्फ और सिर्फ त्यारी कर एप पे आपको मिलेगा तो सर महिला यहूं बाल अपराद के नोट्स कैसे प्राप्त करें अगर आपको महिला इन बाल अपराद रास्तान पुलीस और रास्तान अगर ऐसा ही की बने में बात करें तो वह आपको मिलेगा त्यारी कर लो एप और आपको क्या करना है त्यारी क मुलेगा। अगर अपने बात किरें रांसतास Allen स्पैशल मुट का तो वह आपको मिलेगा तियारी कर लो एप पे और इसके लावा किसी और सुर्व का नहीं है पुलिस वाला उनका selection भी हुआ था जो मेरे मित्र जुड़े उनका तैदिल से धन्यवा जिनोंने सर को मेसेज करके अवगत करवाया कि भी हमारा जो selection हुआ है वो आसुसर की वज़े से हुआ था तो अभी जिनका अभी तक मेरे जो ने मित्र आप जुड़े हैं जिनकी एज अभी फिलहाल तो उन मित्रों के साथ अगर जुड़े तो किस तरीके से जुड़े जाएगा, उसके बार में भी अपने चर्चा करेंगे आसू सर ने पिछली भरती में कियसे रचाई किया सर पिछली भरती के अंदर राद दिन मैनत करके सर ने बच्चों के लिए साथ में डूटी की और अगर अपने बात करें डूटी के साथ साथ बच्चों को पढ़ाया, प्रतेक्ष को परमान की जुरूरत नहीं है, एक अध्यापक अध्यापक बनाता है, और एक प्लिस वाला बनाता है, तो आपको उसके साथ जुरूर जोड़ना चाहिए. पुलिस वाला एक्जाम कब तक रहेगा यानि पुलिस का कोर्स है वो कब तक रहेगा एक पर अपने त्यारी कर लो एक की बात करें तो उसके अंदर रास्ता पुलिस का जो कोर्स है जब तक आपका एक्जाम नहीं हो जाता तब तक अवेलेबल रहेगा और अगर इसकी तारीक कहीने कही या समय बढ़ता है तो आपके course की वेदेता भी बढ़ेगी इसके लिए आप बिल्कुल चिंता नहें करें इस course में और भी क्या सुईदाई हैं सर्थ इस course के अंदर अपने बात करें तो जितने भी इसके अंदर topic दिये गए है उनको बहुत अच्छे से बताया गया है उसके साथ आपको वीडियो रिकॉर्डिंग उसके साथ पीडियाप और इनके जो पिछे आई वे एक्जाम के आपको पेपर और इसके साथ आपको आगे जैसी model पेपर धिरे दिरे इसके अंदर करवा दिये जाएंगे सर कोश के बारे में बताईए रास्तान पुलिस काउस्टर बेर भाइच के अगर आपने बात करें तो यह मत्तर 351 रुपे में आपको मिलेगा और आपको जाना है त्यारी करो एप पे लिख रहा है जो आपकी इस्क्रियंड पर अगर आप पहली बार visa करना है तो सबसे पहले आपको यहाँ नाम लिखना है जो भी आपका नाम है वो नाम लिख देना उस्के बाद आपको यहां पर मोबाइल नमर लिखने अपने मोबाइल नमर लिखने के बाद एक password डालना है जो आपको याद रहे जो भी आपका password हो जो आपको हमेशा याद रहे वेसा password डालके यहां पर click करना है I agree with ठीक है उसके बाद इसे submit कर देना है submit करते ही आपकी ID बन जाएगी एप पर उसके बाद अगर आपने पहले से ही एप को install कर रखा है और phone number और password डालकर login कर लिजे यानि अगर आपके एप पहले से ही download है तो आपको phone number डालना है और जो आपने password डाले वो डालना है और फिर क्या कर लेना है लोगिन कर लेना है अगर आप अपने password भूल चुके हो तो आपको क्या करना है यहाँ पर एक दिखाई दे रहा है forgot password यहाँ पर forward password करोगे है तो आपके पास ये box दिखेगा यहाँ पर आपको क्या डालना है mobile number डालना है और फिर submit करना है जैसे ही submit करोगे उसके बाद आपके पास क्या आएगा ये कि OTP आएगा और OTP दर्ज करके अपना नया password बना सकते हो और नया password बनाने के बाद पुने आपको वही काम करना है यहाँ अपना phone number डालना है और यहाँ password डालना है और फिर क्या कर लेना है लोगिन कर लेना है अब उसके बाद आप देखोगे तो आपको course दिखाई देंगे कुछ course एप पर दिखाई देंगे उसके नीचे बाई लिखावा है वहाँ पर click करके आप अपना course से ले सकते हो जे हिंद जे भारत